नमस्कार दोस्तों, दोस्तों कही बार ऐसा होता है कि रात को हमारी निंग एकी समय भी खुल जाती है तमाम लोग इसे समान्य मान कर नजर अंदास कर देते हैं लेकिन इसका कुछ कारण भी हो सकता है तो दोस्तों, आज हम जानते हैं कि रोज ब्रह्मभ मोरत में अच्चानक से निंग खुलना क्यों शुभ माना चाता है और हम ये भी जानेंगे कि किस वक्त निंग खुलने के क्या माईने है तो दोस्तों कई बार रात में सूते सूते अच्छानक आप खुल जाती है वैसे तो ये आपके अतितिक तनाव टेंशन की वजह से भी हो सकता है लेकिन अगर आपकी नीद रोचाना एक ही समय पर खुलती है तो आपको इस पर ध्यान देना चाहिए जो तिश विशेशक्यों की मानी तो नीद का रोच एक ही समय पर खुलना कोई संखीत भी हो सकता है सुर्योदय के डेव घंडे पहले के समय को ब्रभ मुहरत कहा जाता है अगर आपके नीद रोचाना ब्रभ मुहरत में खुल जाती हैं तो काफिश शुप माना जाता है और इसी देवताओं का संखेत भी माना जाता है इसी तरह आनी समय के भी अलग अलग माइने हैं चलो आपको पताती हूँ कि अगर सुबह तीन बजे से सारे चार के बीच निम कुलती हैं तो इस बीच दीवी देवताओं का समय माना जाता है इसे ही ब्रंभम हुरत कहा जाता है मानता है कि अगर आपकी रुजाना अपने आप इसी समय पर निम खुलती है जो की समय है तीन बजे से लेके सारे चार बजे तक तो इसका अर्थ है कि दीवे शक्ति चाहती है कि आप इस समय उठे ऐसे में आपको कुछ देर उठकर अपने इस्ट देव की अराथना करनी चाहिए इस समय आपकी अराथना सीखिये परमिश्वर तक भौशती है समय की साथ आपको अपनी जीवन में इसकी कारण चमतकारी परिणाम देखने को मिल सकते हैं दोस्तो अगर आपकी नेद पाँच बजे से साथ बजे की बीच खूलती है तो इसका मतलब है कि आपको खुद को इमोशनल लेवल पर मजबूर करने की ज़रूरत है ऐसे लोगों को नियमी तरूर से मेडिटेशन करना चाहिए दोस्तो अगर आपकी नेद रात में एक बजे से दो बजे की बीच खूलती है तो ये आपको आपकी गुसी की ओर इशारा करता है इसका मतलब है कि किसी कारण से आपके स्वभाओं में गुस्सा पनफ रहा है आपको अपने तीज गुसी को नियंतर करने की ज़रूरत है दोस्तो अगर आपकी नेद बारा बजे से एक बजे की बीच तूती है तो आपकी साथ रोजाना ऐसा होता है तो समझी आपके आसपास कोई शक्ती है आपको अपने लक्ष की प्रति जाकरू कर रही है ऐसे में आपको आत्ममंधन करना चाहिए और अपनी जीवन की प्रति कम ही होने का प्रयास करना चाहिए दोस्तो अगर आपकी नेद ग्यारा सी बारा बजे की बीच गुलती है तो इसका मतलब है कि आपकी मन में बहुत सारी नकारात मकताबर रही है ऐसे में रोजाना सुनी से पहने कुछ अच्छा पढ़कर या इश्वर का नाम लेकर सुना चाहिए दोस्तो आपका कॉन सिशन में पे नेद खूलता है कमेंग घर की ज़रूर बताए नमस्कार